हेलो दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि मुकेश अम्बानी हमारे देश भारत के सबसे धनी वैक्ती हैं। हर कोई इनके बारे में जानना चाता है। क्या आप जानते हैं मुकेश अम्बानी के ड्राइवर की सैलरी कितनी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दुनिया की बात करें तो अम्बानी परिवार का नाम दुनिया के सबसे अमीर वैक्तियों की टॉप 50 की लिस्ट में आता है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अम्बानी के पास कितनी दौलत होगी। खैर, आज हम इनके ड्राइवर की बात करने जा रहे हैं। देश में बहुत से लोग हैं जो जानना चाहते हैं कि आकिर देश का सबसे धनी वैक्ति अपने ड्राइवर को कितनी तनखा देते हैं। ऐसे में यहां हम आपको इसी के बारे में बताने जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं। दुनिया के सबसे अमीर उद्योग पती में से एक मुकेश अमबानी के पास सैकड़ों महगी कार हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक अमबानी के पास 500 से अधिक कारे हैं। इतनी सारी कार को पार्क करने के लिए अमबानी के 27 मंजिला घर एंटीलिया में इसकी बकायता वैवस्था की गई है। इसके लिए 7 मंजिला गैरेज बनाया गया है। अमबानी अपने ड्राइवरों को अच्छे खासी तनखवा यानि पगार देते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मुकेश अमबानी अपने एक ड्राइवर को हर महीने 2 लाग से अधिक की सैलरी देते हैं। इस तरह साल भर में इन ड्राइवर की सैलरी 24 लाग से अधिक बन जाती है। किसी driver के लिए इतनी salary लेना काफी बड़ी बात होती है। इसके लावा इनके driverों को जीवन भीमा और बच्चों को अमेरिका में पढ़ने का मौकत दिया जाता है। इतने अमीर आदमी का driver बनना कोई आसान काम नहीं है। इसके लिए काफी मेहनत करनी पढ़ती है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें बताया गया है कि अमबाने अपने ड्राइवरों को कैसे चुनते हैं। दरसल ड्राइवर बनने के लिए इन्हें कई परिक्षणों से गुजरना पड़ता है। ड्राइवर चुनने का जिम्मा कमपनियों को दिया जाता है। इस से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आमीर आदमी का ड्रैवर बनना कितना मुश्किल काम है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अमबानी के 27 मंचिला घर एंटीलिया में 600 से ज्यादा लोग काम करते हैं। सबसे खास बात यह है कि अमबानी अपने नौकरों से किसी परिवार के सदस्य की तरह बात करते हैं। उनको उतनी ही जद देते हैं जितनी अपने परिवार के किसी सदसे को देते हैं तो इस पोस्ट में आपको मुकेश अमबानी के ड्राइवर की सेलरी की जानकारी मिल गई होगी